आज रेसिपी बनाने के लिए मैं अपने गार्डन में आई हूँ और गार्डन से ही हम कुछ फ्रेश फ्रेश पत्तियाँ लेंगे पालक की, जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी, बहुत ही मतलब क्या बोलूँ, उस पालक को देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है। तो यहीं से मैं बड़ी बड़ी पत्तियाँ ले रही हूँ पालक की, क्योंकि हमें कुछ बड़ी बड़ी पत्तियाँ ही चाहिए आज की रेसिपी बनाने के लिए। तो मैंने सोचा क्यों ना अपने गार्डन की पालक का यूज़ करा जाए। बहुत ही फ्रेश फ्रेश पालक है ये। और अपने गार्डन से जब हम सब्जियाँ तोड़ के ले जाएँ, बनाएँ तो उसकी अलग ही कुछ खुशी होती है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। हालाँकि छोटे छोटे पॉट्स में ही मैंने वेजिटेबल्स लगाए हैं, लेकिन दिख तो खैर बहुत ही अच्छे रहे हैं वो। तो बस कुछ पालक जो चुनिंदा पत्ते हैं बड़े बड़े मैं बस वही ले रही हूँ। पालक की और भी रेसिपी मैं अपने गार्डन से पालक लेके आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि बहुत सारी रेसिपी पालक की बन जाती हैं। और यहाँ से देखिए कितने फ्रेश फ्रेश पत्ते मैंने ले लिए हैं। और भी बहुत कुछ मेरे गार्डन में, तो चलो कुछ और ले लिया जाए। तो यहाँ हरी हरी मिर्चें हैं जो बिल्कुल फ्रेश है, वो भी मैं अपने गार्डन से लेके चलती हूँ। तो <clears throat> इसकी रेसिपी बनाने में और भी ज़्यादा मज़ा आने वाला है मुझे। और यहाँ देखिए शिमला मिर्च लगी है, तो इससे भी कुछ ट्राई करा जाएगा। और लीजिए मैं किचन में आ गई हूँ और यहाँ हमने अपने पत्तों को अच्छे से धो लिया है पालक के, और <clears throat> थोड़ा सा पनीर ले लिया है और उसी से हम आज कुछ रेसिपी बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनी थी और फटाफट से चट हो जाएगी, ये पक्की गारंटी है। और कोई गेस्ट आए तो आप बनाएं, बहुत ही अच्छी भी लगेगी दिखने में, साथ में टेस्ट में भी बहुत अच्छी होगी। तो उसके लिए पनीर के हम एक मीडियम साइज़ के टुकड़े कर लेंगे, थोड़े से उन्हें पतले रखेंगे जिससे कि हमारी जो पालक के पत्ते हैं उनसे ये कवर हो जाए। तो बस आपको उसी को देखते हुए पालक सॉरी पनीर को कट करना है। और यहाँ मैंने दही ले लिया है, दो चम्मच दही है और फ्रेश दही है। अब मिक्सर के जार में हम डालेंगे कुछ कटा हुआ धनिया, आप साबुत धनिया भी डाल सकते हैं, मेरे पास कटा रखा था। और दो हरी मिर्चें और दो लहसुन की कली और ये छोटा सा अदरक का पीस। इससे बहुत ही अच्छी मतलब चटनी जैसे बनाते हैं ना, उसी तरीके से हमें जस्ट बनाना है। और बाकी मैं मसाले कुछ नहीं डाल रही हूँ, थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। बस ऐसा मोटा मोटा दरदरा सा पीस लेना है इसको। और ये हम अपने दही में ऐड करेंगे, जो दो चम्मच दही लिया था बस उसी में हमें इसे ऐड करना है। तो सिर्फ दो चम्मच मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। और इसकी आप ऐसे चटनी भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी इसके साथ ये चटनी भी तैयार हो जाएगी। तो बस मसाले ऐड करने रह जाएंगे। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा पिसा हुआ धनिया और हल्दी ऐड कर रही हूँ, साथ में भुना जीरा पाउडर, और बस इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। और इसके बाद इसमें हम अपना पनीर ऐड कर देंगे और थोड़ी देर रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो बस पनीर को डालना इसमें रह गया है। अब मैरिनेट करने के लिए इसको थोड़ी सी देर ढक के रखेंगे, तो जो भी इसके अंदर फ्लेवर होंगे वो आ जाएंगे और हमारी जो रेसिपी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी।
और अब पालक के पत्तों की ये जो डंडियाँ हैं, इनको हम कट कर लेंगे। सिर्फ हमें लीफ लीफ चाहिए तो ये जो एक्स्ट्रा इसकी जो डंडी निकली हुई है, इसको कट कर लेंगे। इसी तरीके से सारे पालक की हम डंडियों को कट कर लेंगे। और पालक देख के सच में ही बड़ा अच्छा लग रहा है, क्योंकि अपने गार्डन की है ना, इसलिए। और बस इस तरीके से फैला लेंगे पत्ते को, इसके बीच में रखेंगे एक पनीर का पीस और बस इसको फोल्ड कर देंगे। एक पॉकेट की तरह से बनाना है तो बस आप जैसे भी बना पाएँ इसको बना लें, बस इसको कवर करना है पनीर को इससे। तो इसी तरीके से हम अपनी सारी पॉकेट को बना के रख लेंगे। तो इसीलिए मैं कह रही हूँ आपको जितने भी बड़े पत्ते मिलेंगे पालक के, उतनी अच्छी ये पॉकेट बन के तैयार होगी। तो बस मैंने सारी पॉकेट बना ली है और इसके लिए हमें एक बैटर भी तैयार करना होगा। तो चलिए कर लेते इसके लिए पहले बैटर तैयार। यहाँ मैंने दो बड़े चम्मच बेसन ले लिया है और इसमें कुछ मसाले मिक्स करेंगे जिससे कि ये फीका टेस्ट ना आए। तो सबसे पहले तो मैं इसमें नमक डाल लेती हूँ, उसके बाद थोड़ी सी हल्दी जिससे कलर अच्छा आएगा, लाल मिर्च, हरा धनिया या फिर पिसा धनिया, आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको मसाले ऐड करने। बाकी तो हमारे पनीर में बहुत ही अच्छे, बहुत टेस्टी से मसाले मैंने ऐड कर लिए। और बस अब इस पॉकेट को जो हमने बना के रखा था अच्छे से डिप करेंगे। तो बस थोड़ा सा सावधानी रखनी होगी क्योंकि पत्तों को खुल जाने का डर होता है। और <clears throat> और गरम तेल में इसको इस तरीके से फ्राई कर लेंगे, जैसे हम पकौड़े फ्राई करते हैं तो एक तरीके के ये पकौड़े हैं, लेकिन बहुत ही अलग, बहुत डिफरेंट और बहुत ही टेस्टी पकौड़े ये बनके तैयार होंगे। तो बस ये लीजिए, अब कोई गेस्ट आए आपके तो फटाफट से आप इनको बना के सर्व करें, बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो बस एक आध ऐसा है जो मेरा खुल गया है क्योंकि पत्ता थोड़ा सा छोटा पड़ गया था तो इसलिए ये एक आध खुल गए हैं, बाकी सारे के सारे बहुत ही अच्छे बने। लेकिन खुले हुए ने भी कोई ऑयल नहीं पिया, कुछ भी नहीं, क्योंकि बहुत ही टेस्टी, मतलब सारी चीज़ें बहुत परफेक्ट थी और बहुत अच्छे ये हमारे पॉकेट बन के तैयार हुए हैं पालक के। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें और बिल्कुल प्लेट पूरी चट हो जाएगी, जो भी इसे खाएगा वो आपकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेगा। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे सिक गए हैं। मैं एक हाथ से कैमरा पकड़े हुए हूँ इसलिए ये बार बार गिर जा रहा है। और देखिए हम निकाल लेते हैं अपनी प्लेट में और ये सच में ही बहुत टेस्टी बने थे, आप एक बार इनको ज़रूर ट्राई करें। पालक का स्वाद हो या फिर पनीर का स्वाद, दोनों ही बहुत टेस्टी आ रहा था। तो आप पनीर टिक्का पालक पॉकेट ज़रूर एक बार ट्राई करें, बहुत टेस्टी बनता है और <clears throat> बहुत ही आसान भी है। एक बार ट्राई करें और पसंद आए तो चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। ओके फ्रेंड्स, खाएं पिए एंजॉय करें। Bye, take care.